नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। दोस्तों, आज क्लास सिक्स में जो साइंस का चैप्टर है वह सिक्सटीन है, जिसका टॉपिक है कचरा संग्रहण एवं निपटान। दोस्तों, हम लोग अपने आसपास, घर के आसपास या सड़कों पर, रोड किनारे, नालियों के आसपास आप विभिन्न प्रकार के कचरे को देखते होंगे। दोस्तों, ये प्लास्टिक के रूप में हो सकते हैं या अदर रूप में भी हो सकते हैं। दोस्तों, प्लास्टिक की थैलियाँ हो सकती हैं, बची हुई सब्जियाँ हो सकती हैं, बोरे के थैले हो सकते, इत्यादि विभिन्न प्रकार के कचरे दोस्तों होते हैं। इनका निपटान करना भी दोस्तों ज़रूरी होता है। दोस्तों, इस चैप्टर में मैं आपको वर्मी कंपोस्टिंग, कंपोस्टिंग और विभिन्न प्रकार के कचरे के बारे में मैं बताऊंगा दोस्तों, और निपटान कैसे किया जाता है इसके बारे में भी दोस्तों इस चैप्टर के बारे में जानकारी दूंगा और क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट करवाऊंगा। ठीक है दोस्तों, पहला टॉपिक है कचरे का निपटान। सफाई कर्मचारी कूड़ा एकत्र करके ट्रकों द्वारा निचले खुले क्षेत्रों में जहां गहरे गड्ढे होते हैं ले जाते हैं। इन खुले क्षेत्रों को भराव क्षेत्र कहते हैं, जैसा कि चित्र सोलह दशमलव एक भराव क्षेत्र दिया गया दोस्तों। वहाँ कचरे के उस भाग को जिसका पुनः उपयोग किया जा सकता उसी रूप में उपयोग ना किया जा सकने वाले कचरे से पृथक किया जाता है। इस प्रकार कचरे में उपयोगी और अनुपयोगी दोनों अवयव होते हैं। अनुपयोगी अवयव को पृथक कर लेते हैं और फिर इसे भराव क्षेत्र में फैलाकर मिट्टी की परत से ढक देते हैं। जब यह भराव क्षेत्र पूरी तरह से भर जाता है तब प्रायः इस पर पार्क अथवा खेल के मैदान बना दिए जाते हैं। अगले 20 साल तक इस पर कोई भी भवन दोस्तों नहीं बनाया जाता है। आगे देखिए दोस्तों, क्रियाकलाप दिया गया है। जैसे क्रियाकलाप दो दिए गए हैं। पहला क्रियाकलाप जो समूह फर्स्ट है उसमें क्या दिया गया है, रसोई घर का कचरा जैसे फल एवं सब्जी के छिलके, अंडे का खोल, बचा हुआ अपशिष्ट भोजन, चाय की पत्तियां, समाचार पत्र, सूखी पत्तियां एवं कागज की थैलियां भी इसी समूह में सम्मिलित हैं। समूह दो देखिए, कपड़ों के टुकड़े, पॉलीथीन की थैलियां, टूटा कांच, एल्युमिनियम के रैपर्स, कीले, पुराने जूते एवं टूटे खिलौने, इनको हम समूह में बांट लेते हैं। देखिए किस किस चार थैलियों में हमने बांटा, ए बी सी डी में। ठीक है दोस्तों, फिर इनको क्या करते हैं कि हम जैसा कि चित्र सोलह दशमलव दो में दिखाया गया, कचरे की ढेरियों को गड्ढों गड्ढों में भरना, यानी कि हम ज़मीन के नीचे इनको रख देते हैं कुछ समय के लिए, फिर इनमें हम कुछ ना कुछ परिवर्तन देखते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, फिर हम क्या करते हैं, कुछ समय बाद लगभग चार पाँच दिन के बाद कचरे के ऊपर से मिट्टी हटाकर कचरे में हुए परिवर्तन को देखते हैं। कचरे का काला हो जाना तथा इस इसमें दुर्गंध ना आना यह दर्शाता है कि कचरे का पूर्ण विगलन हो गया। विगलन मतलब वो उसमें मिल गया है। इसे पुनः मिट्टी से ढक दीजिए। इसी प्रकार दो दो दिनों के अंतराल पर हम इसका अवलोकन कर सकते हैं, इसे चेक कर सकते हैं दोस्तों। फिर इसमें हम देखते क्या हैं, जब प्रेक्षण पूरा हो जाता है, पूर्णतः विगलित है एवं उसमें दुर्गंध नहीं आती, आंशिक रूप से विगलित है, लगभग पूर्णतः विगलित है परंतु अभी भी दुर्गंध आ रही, कोई परिवर्तन नहीं हुआ दोस्तों। ये सब चीज़ें हमको इसमें देखनी है।
दोस्तों, हम अब बात करते हैं कंपोस्टिंग क्या होता है। कुछ पदार्थों के विगलित और खाद में परिवर्तित होने की क्रिया को हम क्या कहते हैं? कंपोस्टिंग कहते हैं। कुछ पदार्थ यानी कि जैसे वह फलों के छिलके हो सकते हैं, बची हुई सब्जियाँ हो सकती हैं, चाय पत्ती हो सकती, ये अगर पूर्णतः विगलित हो जाएंगी तो ये कंपोस्टिंग बन जाएंगी। कंपोस्टिंग मतलब होती है खाद होती है जिसका हम बगीचों में एवं खेतों में भी इस्तेमाल करते हैं। आपने दोस्तों नगरों में देखा होगा कि जो कूड़ेदान होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कैसे कैसे होते हैं वो भी हम आपको दोस्तों बताते हैं। उनमें रंगों के बारे में भी बताते हैं। एक नीला कूड़ेदान होता है, ठीक है दोस्तों, एक हरा होता है। नीले में हम क्या डालते हैं? नीले में हम डालते हैं जैसे प्लास्टिक की बनी हुई चीज़ें, कांच की, ये सब चीज़ें वो कचरा डालते हैं नीले कूड़ेदान में जो विगलित ना हो सके, यानी कि डिकम्पोज ना हो सके, अपघटित ना हो सके। और हरे में वह कच, कचरा हम डालते हैं जो आराम से विगलित यानी कि अपघटित हो सके। दोस्तों अब हम आपको बता दें, कुछ लोग क्या करते हैं कि पत्तियां जैसे होती हैं रोड किनारे पड़ी हों उनको जला देते हैं। उनको नहीं जलाना चाहिए, उससे वायु प्रदूषण होती है, यानी कि अपने फेफड़ों को भी नुकसान हो सकता है दोस्तों, होता है। जैसा कि चित्र सोलह दशमलव तीन में दिया गया है, पत्तियां जलाने पर हानिकारक गैसें उत्पन्न होती हैं जो अपने स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा हानि होती हैं दोस्तों। और इसका निपटान कैसे करना चाहिए, इसे हम भूमि के नीचे दबा सकते हैं तो ये कुछ समय बाद विगलित हो जाएंगे, यानी कि अपघटित हो जाएंगे दोस्तों। आगे देखिए वर्मी कंपोस्टिंग क्या होता है। वर्मी कंपोस्टिंग के बारे में हम आपको बता दें, ये केचुओं से संबंधित है। हम हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं जो केचुए होते हैं वो किसके मित्र रहे हैं, हमेशा किसानों के मित्र रहे। देखिए दोस्तों, लाल केचुओं की सहायता से कंपोस्ट बनाने की विधि को वर्मी कंपोस्टिंग अथवा कृमि कंपोस्टिंग कहते हैं। कौन से केचुए? लाल केचुओं की सहायता से। लाल केचुओं की सहायता से कंपोस्ट बनाने की इस विधि को वर्मी कंपोस्टिंग अथवा कृमि कंपोस्टिंग भी दोस्तों कहते हैं। ठीक है, जैसा कि हम अभी आपको चित्र में बताते हैं। पहले क्रियाकलाप दो देख लीजिए। ठीक है दोस्तों, क्रियाकलाप दो में क्या दिया गया कि एक गड्ढा खोदते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर उसमें बॉक्स की तली में एक जाल अथवा मुर्गा जाली बिछा देते हैं। फिर विकल्प में क्या करते हैं, विकल्प के रूप में, विकल्प मतलब उसमें क्या डालें, विकल्प के रूप में तली में रेत की एक अथवा दो सेंटीमीटर मोटी परत बिछा सकते हैं। अब रेत के ऊपर सब्जियों अथवा फलों के अवशिष्ट रख दीजिए। आप हरी पत्तियां, पौधों की सूखी डंडियों के टुकड़े, भूसा अथवा समाचार पत्र की एक इंच चौड़ी पट्टियां काटकर उन्हें रेत अथवा जाली के ऊपर बिछा सकते हैं। आप अपनी नोटबुक के बेकार गत्ते को काटकर भी पट्टियां बना सकते हैं, परंतु चमकीले प्लास्टिक वाले कागज, अब चमकीले कागज़ वाले प्लास्टिक आप नहीं प्रयोग कर सकते या कार्टन का कपड़ा भी प्रयोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये विघटित दोस्तों नहीं होते हैं। देखिए दोस्तों, चित्र छः दशमलव चार में लाल केचुए किस तरीके से हैं, खाद को बनाने का कार्य कर रहे हैं। अब आपका दोस्तों गड्ढा तैयार हो गया, अब इसमें हम लाल केचुए खरीद कर डाल सकते हैं। आपके लाल केचुए को भोजन के लिए भी ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए क्या करेंगे, फल तथा सब्जियों के अपशिष्ट, कॉफ़ी तथा चाय छानने के बाद बची हुई पत्तियाँ तथा खेत एवं बगीचे के खरपतवार दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम आपको दिखाएंगे फिर क्या होता है। इस गड्ढे में इस भोजन को लगभग दो तीन सेंटीमीटर गहराई में दबा कर रखना अच्छा हो सकता है। इसमें हम क्या क्या ना डालें। देखिए दोस्तों, इसमें नमक, अचार, तेल, सिरका, मांस एवं दूध से निर्मित अपशिष्ट पदार्थों को भोजन के रूप में लाल केचुओं को ना दें। इन वस्तुओं को गड्ढे में डालने से उसमें रोग कारक जीव उत्पन्न होने लगते हैं दोस्तों। और कुछ दिनों के अंतराल में गड्ढे को पदार्थों को धीरे धीरे मिलाते रहें तथा ऊपरी सतह को भी दोस्तों हिलाते रहें। देखिए, ये देखिए सोलह दशमलव पाँच आपका चित्र दिया गया है। लाल केचुओं के लिए आहार किस तरीके से देखिए दिया गया है। सब्जी वगैरह दी गई, पत्तियां दी गई हैं और कुछ फूल या पत्ती भी दी गई। ठीक है दोस्तों, लाल केचुए जो होते हैं उनके दांत नहीं होते हैं, उनमें एक विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसे गिजर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गिजर्ड बोलते हैं, जिससे वो अपने भोजन को पीसते हैं और उसे आराम से खा जाते हैं। यदि आप अंडे के छिलके अथवा समुद्री शंख या सीपी का चूरा आहार के साथ मिला देंगे तो यह आहार के साथ कृमि के गिजर्ड में पहुंच जाता है और भोजन को पीसने में उसकी सहायता करता है। कोई लाल कृमि एक दिन में अपने शरीर के भार लगभग अपने शरीर के भार लगभग आहार खा सकता है। और केचुए की एक विशेषता होती है कि बहुत ज़्यादा ठंडे और गर्म स्थानों पर नहीं रह पाते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तीन चार सप्ताह के अंतराल पर अपने गड्ढों का सावधानीपूर्वक आप परीक्षण कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। इन, इन गड्ढे के या इस गड्ढे के एक किनारे पर आहार के रूप में कुछ अपशिष्ट डालिए। अधिकांश कृमि अन्य भागों को छोड़कर गड्ढे के इस भाग में आ जाएंगे। दूसरे भाग से खाद को निकाल कर कुछ घंटों तक इसे धूप में रखिए। आपका वर्मी कंपोस्ट तैयार हो गया है दोस्तों। ठीक है, चित्र हम आपको दिखाते हैं, देखिए किस तरीके का सोलह दशमलव छः वर्मी कंपोस्ट तैयार हो गया है। इस उत्तम वर्मी कंपोस्ट को आप अपने गमलों, बगीचों एवं खेतों में डाल सकते हैं। क्या यह अपशिष्ट से सर्वोत्तम प्राप्त करने जैसा है? बिल्कुल। आप में से जिनके पास बड़े-बड़े खेत हैं, वे बड़े गड्ढों में वर्मी कंपोस्ट बनाकर भी परीक्षण दोस्तों कर सकते हैं। सोचिए और फेंकिए। देखो इसके कचरे के बारे में बताया गया है दोस्तों। इसमें क्या दोस्तों कि हम कितना कचरा एक दिन में फेंकते हैं, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, एवरेज निकाल सकते हैं। सोचिए और फेंकिए। उसके बाद उस कचरे को आप सही जगह फेंकिए और सही तरीके से फेंकिए, यानी कि जो अपघटित होने वाला कचरा है उसको एक साइड रखिए और जो अपघटित नहीं होने वाला उसे अलग रखिए दोस्तों। ठीक है, देखिए एक सोलह दशमलव सात में निकटवर्ती कूड़ा घर भी दोस्तों दिखाया गया है। ठीक है दोस्तों, अब आपको हम बताते हैं क्या दोस्तों, ये कहानी दी गई है, कहानी दोस्तों हम लोगों को ज़रूरत नहीं है। कागज़ का पुनर्चक्रण, ठीक है, इसके लिए आपको पुराने समाचार समाचार पत्र, पुराने लिफाफे, मैगजीन, पुरानी नोटबुक, पत्र एवं अन्य बेकार कागजों की आवश्यकता होगी। चमकदार एवं प्लास्टिक लेपित कागज़ का उपयोग मत कीजिए। इसके अतिरिक्त आपको तार की जाली फ्रेम भी चाहिए। फ्रेम के स्थान पर आप बड़ी आकार की छलनी भी ले सकते हैं। कागजों को छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़िए, इन्हें बाल्टी अथवा टब में रखकर जल डालिए, जल मतलब पानी डाल, ठीक है दोस्तों। इसके बाद क्या करते हैं, फिर इसको पानी में हम डुबो देते हैं। अब इसे भी इस भीगे कागज़ को काट कर गाढ़ी लुगदी तैयार कर लें और फ्रेम पर जड़ी जाली पर गीली लुगदी को फैलाइए। लुगदी की परत को यथासंभव एक समान बनाने के लिए फ्रेम को धीरे से ठोकिए। जल के बाहर निकल जाने पर निकल जाने तक आप इंतज़ार कर सकते हैं। यदि आवश्यक हो तो फ्रेम पर पुराना कपड़ा अथवा समाचार पत्र फैला दीजिए, जिससे लुगदी का अधिक से अधिक जल सोख लिया जाए। अब लुगदी इस परत को सावधानी से फ्रेम में फ्रेम से अलग कर किसी पुराने समाचार पत्र पर रख कर आप धूप में सुखा सकते हैं, यानी कि कोई अखबार हो, न्यूज़पेपर हो इत्यादि पर आप इसे दोस्तों सुखा सकते हैं। अब न्यूज़पेपर के किनारों पर कुछ भारी वस्तु रखें जिससे वे मुड़े मुड़ ना सकें। रंगीन अगर दोस्तों कागज़ प्राप्त करना हो तो इसमें हम कोई ना कोई अपना रंग मिला सकते हैं, जिससे हमारा जो रंग कागज़ प्राप्त हो वह रंगीन हो दोस्तों। अब दोस्तों हम बताएंगे प्लास्टिक वरदान या अभिशाप। प्लास्टिक आपके लिए वरदान या अभिशाप है। दोस्तों प्लास्टिक आप जितनी भी चीज़ें आजकल इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी डेली लाइफ में, उसमें कोई ना कोई प्लास्टिक का आप इंस्ट्रूमेंट ज़रूर यूज करते हैं, कोई ना कोई प्लास्टिक की वस्तुओं का आप प्रयोग ज़रूर करते हैं दोस्तों। लेकिन अगर प्लास्टिक प्लास्टिक का अत्यधिक इस्तेमाल करेंगे तो यह हानिकारक दोस्तों है। देखिए आप विभिन्न प्रकार की चीज़ें जैसे देख लें, खिलौने देख लें, जूते देख लें, थैले देख लें, पेन, कंघे, दांत के ब्रश, बाल्टी, बोतल एवं जल पाइप, ये विभिन्न प्रकार की चीज़ें जैसे car, radio, bus, television, refrigerator, scooter के कुछ भाग, बाइक के, ये सब आप क्या देखते हैं, इन सब में क्या होता है, प्लास्टिक ही होता है दोस्तों। प्लास्टिक का उपयोग संभवतः स्वयं कोई विशेष समस्या उत्पन्न नहीं करता। समस्या तब उत्पन्न होती है जब हम इसका अधिकाधिक उपयोग करते हैं तथा अपशिष्ट प्लास्टिक के निपटान से अनजान होकर उसकी उपेक्षा करते हैं। आज हमारे चारों ओर यही हो रहा है, यद्यपि हम इसके दुष्प्रभावों से परिचित हैं दोस्तों, फिर भी हम क्या करते हैं, इस उत्तरदायित्व को समझ नहीं रहे और कंटिन्यू हम प्लास्टिक का इस्तेमाल दोस्तों कर रहे हैं। अगर हो सके तो हमें क्या कपड़े के झोले और जूट के बैग्स का भी इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। बहुत सारी प्लास्टिक होती हैं जिनका हम एक ही बार पुनः, बहुत सारी प्लास्टिक होती है जिनका हम पुनर्चक्रण कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी प्लास्टिक होती हैं जिनका हम पुनर्चक्रण नहीं कर सकते। अगर इनको हम जलाते हैं तो इनमें विभिन्न प्रकार की गैस निकलती हैं जो हेल्थ के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होती है और इनसे कैंसर होने की भी संभावना रहती है दोस्तों, ठीक है।
अब हम आपको आगे बताते हैं। देखिए, प्लास्टिक के बारे में थोड़ा बहुत, प्लास्टिक के अधिक उपयोग से क्या-क्या हो सकता है। देखिए, पहले चीज़ निपटान के लिए या उपयोग के लिए हम बताते हैं क्या कर सकते हैं। हम प्लास्टिक की थैलियों को कम से कम उपयोग करें, जहाँ भी संभव हो बिना किसी दुष्प्रभावों के हम इन थैलियों का पुनः उपयोग करें दोस्तों। सेकंड देखिए, दुकानदारों से कागज़ के थैले उपयोग करने का आग्रह करें। खरीदारी के लिए बाजार जाते समय हम घर से कपड़े अथवा जूट का थैला भी ले जा सकते हैं। अब देखते हैं तीन नंबर, हम खाद्य पदार्थों के संग्रहण के लिए प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग ना करें, कम से कम इस्तेमाल करें। चार नंबर देखते हैं, हम उपयोग के पश्चात प्लास्टिक की थैलियों को इधर उधर ना फेंकें। पाँच नंबर, हम प्लास्टिक की थैलियों और अन्य प्लास्टिक की वस्तुओं को कभी भी ना जलाएँ। छः नंबर, हम कचरे को प्लास्टिक की थैलियों में ना भरें और ना ही बाहर उसे फेंकें। सात नंबर, हम वर्मी कंपोस्टिंग का उपयोग कर रसोई के अपशिष्ट का विवेकपूर्ण निपटान करें। आठ नंबर, हम कागज़ पुनः चक्रित करें। नौ नंबर, हम कागज़ के दोनों ओर लिखे रफ कार्य के लिए स्लेट का प्रयोग करें। अभ्यास पुस्तिका में बिना लिखे छूटे कागजों को रफ कार्य के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। दस नंबर देखें, हम अपने परिवार, मित्रों एवं अन्य व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार के अपशिष्टों के निपटान के लिए उचित आचरणों का पालन करने के लिए प्रेरित करें। प्लास्टिक के ज़रूरत से ज़्यादा उपयोग को कम करने के तरीके के बारे में हमने आपको बताया और आप भी सोच सकते हैं। प्रमुख शब्द देखते हैं, अपशिष्ट, कचरा, भराव क्षेत्र, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्टिंग, पुनःचक्रण। दोस्तों अब आते हैं सारांश पर। देखिए दोस्तों, सारांश पर आते हैं। भराव क्षेत्र वह स्थान है जहां शहर अथवा नगर के कचरे को एकत्र करके पाटा जाता है। कालांतर के, कालांतर में इस क्षेत्र में पार्क बना सकते हैं, स्टेडियम बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों, इत्यादि, लेकिन 20 साल तक भवन नहीं बना सकते हैं। रसोई घर के अपशिष्ट सहित पौधों एवं जंतु अपशिष्टों को खाद में परिवर्तित करना कंपोस्टिंग कहलाता है। रसोई घर के कचरे को कृमि अथवा लाल केचुओं द्वारा से कंपोस्ट में परिवर्तित करना वर्मी कंपोस्टिंग कहलाता है। कागज़ का पुनःचक्रण संभव है तथा पुनःचक्रण द्वारा बने कागज़ को, कागज़ से उपयोगी चीज़ें बनाई जा सकती। कंपोस्टिंग द्वारा प्लास्टिक को कम हानिकारक पदार्थों में परिवर्तित करना संभव नहीं है। हमें कम से कम अपशिष्ट उत्पन्न करने की आवश्यकता है। हमें अपने चारों ओर कचरे की बढ़ती मात्रा से निपटने के उपाय खोजने चाहिए। अब आते हैं दोस्तों अभ्यास प्रश्न पर। जो अभ्यास प्रश्न पहला है उसका का देखते हैं, लाल केचुए किस प्रकार के कचरे को कंपोस्ट में परिवर्तित नहीं कर सकते दोस्तों, जो कि सिंथेटिक जैसे कपड़े हो, पॉलीथीन बैग हो, कांच हो, एल्युमिनियम हो या अन्य धातुएँ हों, नाखून हो, या टूटे हुए खिलौने हों, प्लास्टिक के, कांच के, इनको वो आपका कंपोस्ट में परिवर्तित नहीं कर सकता, क्योंकि ये चीज़ें अपघटित नहीं होती हैं। अब खा नंबर देखते हैं, क्या आपने अपने कंपोस्ट गड्ढे में लाल केचुए के अतिरिक्त किसी अन्य जीव को भी देखा है? यदि हाँ तो उनका नाम जानने का प्रयास कीजिए और चित्र बनाइए। बिल्कुल दोस्तों, जब हम कंपोस्ट बनाते हैं, खाद इस तरीके की बनाते हैं, तो उसमें हम मकड़ी और अन्य कीट भी देखते हैं। कुछ कीट कीट मकोड़े भी होते हैं जो छोटे और बड़े भी होते हैं दोस्तों। चित्र आप खुद बना लीजिए। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दूसरा, इसमें हमें चर्चा करनी। का नंबर देखिए, क्या कचरे का निपटान केवल सरकार का ही उत्तरदायित्व है? बिल्कुल नहीं दोस्तों, यह भारत के प्रत्येक नागरिक का यह उत्तरदायित्व है कि वह कचरे का सही तरीके से निपटान कर सके। जो कचरा सिंथेटिक है यानी कि अपघटित नहीं होने वाला है उसे अलग रखे, और जो कचरा अपघटित होने वाला है उसे अलग रखे। यह देश के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है कि वह कप, जो कचरा है उसका निपटान कर सके, ताकि प्रदूषण कम हो और बीमारियों से भी राहत दोस्तों मिल सके। खा नंबर देखते हैं, क्या कचरे के निपटान से संबंधित समस्याओं को कम करना संभव है? बिल्कुल दोस्तों, हाँ कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो कचरा आराम से अपघटित हो सकता है यानी कि विगलित हो सकता है उसे हम एक जगह सुरक्षित रखें, और जो कचरा विगलित नहीं हो सकता है यानी कि वो अपघटित नहीं हो सकता किसी भी रूप से, उसको हम अलग रखें। जैसे प्लास्टिक के कचरे को अलग रखें और घर में बची हुई सब्जी, चाय की पत्ती इत्यादि को अलग रखें, और जो चीज़ें अपघटित हो सकती उनसे हम खाद बनाएं और अपने लिए उसका इस्तेमाल करें, यानी कि अपने खेतों और बाग बगीचों में भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, घर में बचे हुए भोजन का आप क्या करते हैं? मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, या तो उसे सड़क पर डाल देते हैं या किसी न किसी जानवर को खिला देते हैं। दोस्तों खाना नंबर देखते हैं, यदि आपको एवं आपके मित्रों को किसी पार्टी में प्लास्टिक की प्लेट अथवा केले के पत्ते में खाने का विकल्प दिया जाए तो आप किसे चुनेंगे और क्यों? दोस्तों स्वाभाविक है केले के पत्ते को चुनेंगे। क्यों चुनेंगे? क्योंकि यह दोस्तों आराम से विगलित हो जाएगा, कंपोस्ट के रूप में आ जाएगा दोस्तों, और किसी भी तरीके का प्रदूषण नहीं करेगा दोस्तों, और बीमारी से भी सुरक्षा करेगा, किसी प्रकार की बीमारी भी नहीं होगी। अब दोस्तों प्रश्न नंबर देखते हैं हम चार का का, विभिन्न प्रकार के कागज के टुकड़े एकत्र कीजिए, पता कीजिए इनमें से किसका पुनर्चक्रण किया जा सकता है। दोस्तों विभिन्न प्रकार के कागज अगर एकत्रित करना चाहो तो आप नोटबुक ले सकते हो, कॉपी ले सकते हो, ठीक है दोस्तों, और आप रैपर्स ले सकते हो, लेकिन चमकीले कागज़ नहीं ले सकते क्योंकि चमकीले कागज़ को हम पुनर्चक्रण आसानी से नहीं कर सकते। और जितने भी कागज़ मैंने आपको बताया, नोटबुक, कॉपी, पेन, आपकी किताबें हो गई, इन सबका हम पुनर्चक्रण आराम से कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है।
खा नंबर देखते हैं, लेंस की सहायता से कागजों के उन सभी टुकड़ों का प्रेक्षण कीजिए जिन्हें आपने उपरोक्त प्रश्न के लिए एकत्रित किया था। क्या आप कागज़ की नई सीट व एवं पुनः चक्रित कागजों की सामग्री में कोई अंतर देखते हैं? बिल्कुल दोस्तों, जो हम पुनः चक्रित करते हैं उसकी गुणवत्ता नए की अपेक्षा थोड़ी सी कम होती है। नए की जो गुणवत्ता होती है वह उच्च होती है और जो पुनः चक्रित कागज़ है उसकी गुणवत्ता थोड़ी सी निम्न होती है। अब दोस्तों देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच का का पैकिंग में उपयोग होने वाली विभिन्न प्रकार की वस्तुएं एकत्र कीजिए, इनमें से प्रत्येक का किस उद्देश्य के लिए उपयोग किया था, समूह में चर्चा करें दोस्तों। देखिए तो इसमें हम प्लास्टिक बैग कर सकते हैं, प्लास्टिक बैग में खिलौने का कवर हो सकता है, साड़ी का बैग हो सकता है, शॉपिंग हो सक-, शॉपिंग बैग हो सकता है और मोबाइल फ़ोन का भी कवर हो सकता है। अब दोस्तों कार्डबोर्ड देखिए, कार्डबोर्ड में जूता, अ, आते हैं, जूते यानी आते हैं, साबुन पैक्स होता है, बल्ब, अन्य बक्से भी हो, हो सकते हैं दोस्तों। लकड़ी के लिए दोस्तों देखें तो लकड़ी के लिए क्या है, लकड़ी के बक्से में हार्डवेयर के भी सामान आते हैं, फलों की टोकरी वगैरह आपने दोस्तों देखी होगी। जूट बैग के लिए हम क्या करते हैं, स्कूल का बैग भी होता है, इसमें हम, अ, और भी चीज़ें, शॉपिंग बैग, सब्जी बैग आदि भी होता है दोस्तों। अब खा नंबर देखते हैं, एक ऐसा उदाहरण दीजिए जिसमें पैकेजिंग की मात्रा कम की जा सकती है। इसका सीधा सा दोस्तों उदाहरण है कि जो भी हम प्लास्टिक बैग्स का यूज करते हैं, एक बार लाते उन्हें हम अपनी वस्तुओं को दोबारा रखने में भी यूज कर लें, तो कम से कम हम पैकेजिंग का यूज करेंगे। गा नंबर देखते हैं, पैकेजिंग से कचरे की मात्रा किस प्रकार बढ़ जाती है, इस विषय पर एक कहानी लिखिए। दोस्तों सीधी सी बात है, जब भी हम किसी चीज़ को, एक ऐसा उदाहरण जिसमें ये आपको बता दिया, गा नंबर है, पैकेजिंग से कचरे की मात्रा किस प्रकार बढ़ रही है, इस पर एक कहानी बताते हैं दोस्तों। होता क्या है कि हम किसी भी चीज़ को फ्रेश रखने के लिए विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक्स बैग्स का यूज करते हैं। थोड़ी सी प्रॉब्लम हो तो प्लास्टिक्स बैग्स को निकाल के हम कूड़ेदानी में फेंक सकते हैं। इस तरीके से वस्तुओं को फ्रेश और सुरक्षित रखने के लिए हम बहुत सारी प्लास्टिक्स वेस्ट हो जाती है जिसको हम कचरे के रूप में एकत्रित करते हैं और यह दोस्तों विघटित नहीं होती है, विभिन्न प्रकार की समस्याएं उत्पन्न करती है दोस्तों। अब देखते हैं प्रश्न नंबर छः कि आपके विचार में रासायनिक उर्वरक के स्थान पर अपेक्षाकृत कंपोस्ट का उपयोग उत्तम होता है। बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि जो हम कंपोस्ट बनाते हैं वह हम किससे बनाते हैं, बची हुई सब्जियों से बनाते हैं, चाय पत्ती से, कॉफ़ी से, ऐसी चीज़ों से बनाते हैं जो आसानी से विघटित हो सकें। और इनका जब हम खेतों में, बगीचों में इस्तेमाल करते हैं तो किसी भी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और फसल उत्पादन भी अच्छी होती है दोस्तों। उर्वरक में क्या होता है, विभिन्न प्रकार के रासायनिक मिले होते हैं जो हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होते हैं। दोस्तों उम्मीद है ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। अगर ये चैप्टर पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। और दोस्तों आगे भी आपको ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। दोस्तों thank you.